Hello everyone, my name is Ramashray Rai, welcome at है ना चंद्रा इंस्टीट्यूट। तो प्यारे बच्चों थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ाओ। ए बेटा ब्राइटनेस बहुत कम है, देख रहे हो डार्क आ रहा है एकदम फेस। तो बच्चे आज के इस लेक्चर में आपको सबसे पहले हम आपको 10 टू 12 इंपॉर्टेंट वर्ड्स को डिस्कस करेंगे और वर्ड के बाद फिर हम आपको जो डिस्कस करेंगे वो आपके स्पोकन से रिलेटेड एक बेहतरीन कॉन्वर्सेशन। तो पहले तो ये बताओ सारे लोग अच्छे हैं, आवाज़ वगैरह क्लियर है? कभी-कभी क्या होता है कि आवाज़ ही नहीं क्लियर होती है तो बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाती है ना। अतुल को बुला दीजिए, कम ऑन। तो बा-, बाकी के सारे बच्चे अच्छे हैं, खुश हैं, हैप्पी हैं, गुड जॉब। चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाँ थोड़ा सा ब्लैकनेस आ रही है फेस पे, तो ये लोग बड़े महान हैं कैमरा वाले, जिसको जो चाहे बना दें, है ना। तो ऑगरी, पहले तो अगर कोई वर्ड हमारे सामने आता है तो उस वर्ड का हम मीनिंग समझते हैं। देखिए गोरा कर दिए इन लोग ना हमको, ठीक है, कुछ भी कर सकते हैं ये लोग, बहुत अच्छा। तो ऑगरी मीन्स क्या होता है? भविष्यवाणी होता है। क्या होता है? भविष्यवाणी होता है। भविष्यवाणी, सारी चीजें दिख रही है बेटे। जैसे क्या होता है ना, कुछ लोग पंडित जी लोग होते हैं, they will tell about your future, how is your future. आवाज वगैरह सब सही है बेटा ना? Good evening everyone. Sarita Vishwakarma, Poonam Kumari, Shiv Prakash, बहुत सारे बच्चे, आवाज वगैरह clear. I am happy also. अरे वाह क्या बात है। तो very very fantastic, good evening everybody. बहुत अच्छा, आज का स्ट्रेंथ बहुत गजब का है भाई। तो ऑगरी मीन्स क्या होता है? भविष्यवाणी होता है, ठीक। <coughs> चलो बच्चों देखते हैं, अब इसको हम लोग और एक्सप्लेन करते हैं अच्छे से समझने के लिए। देखो भाई, जो भविष्यवाणी वगैरह करते हैं, कुछ, आ, इस तरह की कुछ एक्टिविटीज भी करते हैं, है ना। देखो ऐसे ही कुछ नचाते वो चाहते हैं, क्या कहते हैं। देखो बेटा इसको इंग्लिश में कैसे हम डिफाइन करेंगे, a sign of what will happen in the future, है ना। मतलब जैसे कुछ लोग कहते हैं ना कि भाई आप एक अच्छी नौकरी पाएंगे, है ना, तो लड़का पूछता है गवर्नमेंट की प्राइवेट, तो आपने भविष्यवाणी कहते हैं आप गवर्नमेंट जॉब पाएंगे, आपकी शादी एक बहुत ही सुंदर लड़की से होगी, विश्व सुंदरी होगी, लड़का खुश, पंडित जी कितना दे दें, 501 की 5001, बेटा जितना ज़्यादा तुम दोगे उतना ज़्यादा तुम्हें भगवान तुम्हें धन देगा, ठीक बेटे, है ना। ओके, तो ये हो गया आपका डेफिनेशन, मतलब भविष्यवाणी होता है। ऑगरी मीन्स क्या होता है, भाग, भा-, भविष्यवाणी। और ऑगरी के बहुत सारे आपके सिनोनिम्स हैं जो भाषा में बोलने में यूज किए जाते हैं, राइट बेटे। तो जैसे क्या होता है, प्रो, आ, प्रोग्नोस्टिकेशन भी होता है, ओमेन भी होता है, अब प्रोफेसी भी होता है। प्रोफेसी मतलब होता है भविष्यवाणी, है ना। आ, अगर आपने मैकबेथ को पढ़ा होगा तो उसमें तीन विचेज होती हैं जो मैकबेथ के बारे में प्रोफेसी करती हैं, Thane of Cawdor, Thane of Glamis and king after that, है ना। तो इस तरह की भविष्यवाणी करती हैं बच्चों। समझ में आ रहा है, सारी चीजें क्लियर हो रही ना? ठीक है। तो ऑगरी मतलब क्या होता है? फॉरकास्ट भी होता है, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है। प्रिडिक्शन भी होता है, प्रिडिक्ट करना, P R E D I C T. जैसे मैंने कहा कि can you predict about my future, सारे बच्चे मेरे साथ बोलेंगे, है ना। मैंने पूछा कि Chhavi can you predict about my future, Sarita can you predict my future. मैं बच्चों के भविष्य के बारे में बताता हूं, पता है कि नहीं आप लोगों को? I can predict about your future, I can foretell about your future, ठीक है, I can do augury about your future. तो ये सारे वर्ड हैं, प्रीसेज भी होता है, ये सारे सिनोनिम्स हैं। कम से कम three to four important synonyms video को पॉज करके आप लोग लिख भी लिया करिए, ठीक बच्चों। हिमांशी गंगवार गुड इवनिंग बच्चे, I am late, कोई बात नहीं है, ठीक है। सारे बच्चे क्लियर है? तो I can predict about Chhavi Krishna's future, Sarita I can predict about your future, Pragya I can predict about your future, ठीक है। ऑगरी वही चीज है, ऑगरी के देखिए वही सेम डेफिनेशन है बेटा, अ साइन ऑफ, देखो मैं फिर से लिख देता हूं, वही चीज है, वही मीनिंग है, a sign of what will happen in future, आपके भविष्य में क्या आगे होगा इसी का डेफिनेशन है। देखिए तो जो भविष्यवाणी वगैरह लोग बताते हैं तो कोई कुछ लेके बताता है यूँ यूँ करके, तो कुछ ध्यान करके, कुछ अलग-अलग तरीके से लोग आपके भविष्य के बारे में बताते हैं, ठीक। Yes sir, augury about your future, बहुत बढ़िया, yes sir, no problem, no I can't predict about your future. Neetu Muskan कह रही नहीं sir, I can not predict about your future. Clear है बच्चों? चलिए अगला वर्ड है कैरकास। कैरकास का मीनिंग किसी को पता है तो मुझे बता दो भाई, मुझे ही नहीं आता है, कोई बता दे कैरकास मतलब क्या होता है, बताओ बेटे, कैरकास का मतलब क्या होता है, कोई जानता है? बहुत अच्छा, Neetu Muskan, no I can't predict about your future. बहुत अच्छे बच्चे, तो कैरकास का मतलब क्या होता है? डेड बॉडी होता है, डेड बॉडी होता है। सारे बच्चे बोलेंगे कैरकास का मतलब क्या होता है? डेड बॉडी। तो डेड बॉडी जो होती है स्पेशली ये एनिमल के लिए होती है, एनिमल के लिए होती है। डेड बॉडी जो होती है वो एनिमल के लिए होती है। किसके लिए होती है? एनिमल के लिए।
और जैसे कोई बहुत पुरानी चीज हो तो उसके भी बॉडी को, जैसे कि ट्रेन का बहुत पुराना कोई बोगी सड़ रहा हो तो डेड बॉडी ही तो होगी। पहले ट्रेन ठीक ठाक थी तो सब कुछ चल रहा था, आज ट्रेन किसी काम की नहीं तो डेड बॉडी हो गई। क्लियर बच्चों? चलिए, तो कैरकास का मीनिंग नहीं पता है, देखिए पता चल गया कैरकास का मतलब क्या होता है, है ना, डेड। तो डेड बॉडी को हम लोग English में बहुत सारे वर्ड्स जानते हैं। कॉर्प्स भी होता है डेड बॉडी, ठीक है, रिमेन्स भी होता है बचा हुआ, स्केल्टन माने हड्डी होता है। तो ये सारे वर्ड कैरकास देखिए वर्ड है ही, तो दो तीन वर्ड जो है, डेड बॉडी देखिए यहां पर है, दिखाई दे रहा है बेटे आप लोग को? बहुत अच्छा। सर जी लाइट चमक रही है, अच्छा थोड़ा सा डार्क करा दिया जाए ना, फिलहाल पिक्चर क्वालिटी थोड़ा बढ़ा लो। No sir I can't forecast about your future, ठीक है, बहुत अच्छा, कुसुम गुप्ता कह रही है, बहुत अच्छी बात है। आगे आते हैं, देखते हैं हम लोग इमेज के माध्यम से समझेंगे। तो कैरकास का देखिए ये एक इमेज है, देखिए एक जानवर मरा हुआ पड़ा हुआ है, तो carcass of animal, slaughtered animal. देखिए ये ट्रेन का carcass of old train, carcass of old train है ना बेटे, कैरकास ऑफ ओल्ड ट्रेन, ठीक है, क्लियर है बेटे। तो ये देखिए dead body of an animal मतलब कैरकास है, ठीक है, क्लियर है, हाँ बहुत अच्छा, सारे बच्चों का प्रयास बहुत अच्छा। अगर प्यारे बच्चों वास्तव में कुछ अच्छा लग रहा है तो हम लोग एक बार लिंक को शेयर कर देते हैं। मैं तो कर दे रहा हूं भाई, आप भी अगर व्हाट्सएप स्टेटस पे कर सको बेटे तो बहुत अच्छा है, यही हमारी वास्तविक गुरु दक्षिणा है। और नहीं कर सकते हो तो दो चार लिंक सेंड कर दो अपने फ्रेंड के पास, तो हो सकता है कि आपके यार दोस्त मित्र है ना आपके साथ शामिल हो जाएं। पढ़ने और पढ़ाने का जो जॉय है वो हो सकता है कई गुना बढ़ जाए। कम ऑन बच्चों, फटाफट एक बार ये गुरु दक्षिणा दे करके और आप लोग रिपोर्ट भी करो कि हाँ सर मैंने आपकी गुरु दक्षिणा दे दी। ठीक, ग्लटनी, इसमें किसी बच्चे को पता है कि ग्लटनी का मतलब क्या होता है? अगर किसी को पता है तो बता दो। ग्लटनी किसे कहते हैं? बड़ा अच्छा ट्रिक है, गले तक ठूंस लो। कहां तक? गले तक ठूंस लो, गले तक ठूंस लो। अब तो समझ में आ गया होगा, मतलब भोजन मिल जाए, आन का दाना तान के खाना, मर जाना परवाह नहीं। ये तो सुना होगा कहानी ना, आन का दाना मांग के खाना, जम के खाना, ना खा पाओ तो खाना, बहुत सारे लोगों का कॉन्सेप्ट होता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, गला, गले तक ठूंस लेना एक ट्रिक है, शायद हो सकता है आपको अच्छा लगे और समझ में आ जाए और आप लोग गड़बड़ तड़बड़ ना करें। कम ऑन।
Hurry up please, come on children. तो अब शायद अब ट्रिक बता दिया तो, तो याद हो ही जाएगा यार, एकदम से याद हो जाएगा, अब क्या दिक्कत है। तो ग्लटनी का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा खाता हो, भयंकर ढंग से खाता हो, है ना। The habit of eating and drinking too much, इसे हम लोग ग्रीड भी कहते हैं, लालच, क्रेविंग, हंगर, बहुत ज्यादा खाना, ठीक है, गले तक ठूस लेना एकदम बढ़िया जम के, है ना। जैसे शादी वगैरह में आप लोग जाते हैं तो कैसे खाते हैं, एकदम पूरा जम करके, कुछ भी छोड़ते नहीं, एक भी आइटम, एक भी आइटम छोड़ छूट जाता है तो बड़ा पछतावा होता है, कहीं वही तो नहीं असला आइटम था। ठीक है बच्चों, फटाफट आंसर दो प्यारे बच्चों। तो ग्लटनी का मतलब क्या होता है, भुक्खड़ होता है। अब आप इस इमेज को देख लो यार, है ना, शायद आपको समझ में आ जाए। तो अब मैं पूछूं कि कितने बच्चे इसमें ग्लटनी हैं, how many children are gluttony. तो बताओ बच्चों कौन कौन ग्लटनी है इसमें? ऑल और ग्लटनी, हु इज ग्लटनी, बोलो भाई। छवि आर यू ग्लटनी, बोलो भाई। कुसुम आर यू ग्लटनी, क्या आप भुक्खड़ हैं, जम के खाते हैं, बोलो भाई। चलिए तो आगे बढ़ते, देखिए मैडम कितना तबीयत से खा रही हैं, लगता है ये जिंदगी जि-, मतलब पैदा ही हुई है केवल खाने के लिए, और कोई इनका और दूसरा काम भगवान ने इनको दिया ही नहीं है। तो ये ग्लटनी लोग हैं। तो इसमें बताओ सरिता आर यू ग्लटनी, अगर हैं तो बोलो yes sir. Shiv are you gluttony, Raees Fatima are you gluttony, बोलो बच्चों। Himanshu are you gluttony, Archana are you gluttony, बोलो भाई। Pragya are you gluttony, Alka Rajput are you gluttony, Archana Kumari are you gluttony, बोलो बच्चों। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हम्म। कितने बच्चे इसमें ग्लटनी है? I am no not sir. Pragya कह रहे नहीं सर हम ग्लटनी नहीं है, है ना। और श्रुतिका कह रही नो सर, आयुष कह रहे हैं नो सर, अलका कह रही हैं he is not gluttony food, आहा क्या बात है, no sir I am not gluttony. Soni Pandey कह रही हैं, सारे बच्चे कह रहे हैं हम सर ग्लटनी नहीं है, हम बहुत ज़्यादा नहीं खाते हैं, बस जम के खाते हैं, बस तन के खाते हैं। अच्छा देखो एक्यूमेन मीन्स क्या होता है, देखो वर्ड तो टफ हैं, शायद याद हो जा रहे होंगे, ठीक है बेटा। एक्यूमेन मीन्स क्या होता है, क्या होता है? ब्रिलियंस होता है, कुशाग्र बुद्धि होता है, कुशाग्र बुद्धि वाला होता है, कुशाग्र बुद्धि या intelligent, acumen, are you acumen, intelligent. Acumen means intelligent. जैसे मैंने कहा कि, अ, Manisha, are you acumen are are you intelligent? Sweety, are you intelligent are are you acumen? Alka, are you acumen, are you acumen are intelligent? सारे बच्चे बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं, बहुत अच्छा। I am very happy, really very happy. Come on everyone, फटाफट आंसर दे दीजिए। Azeem Khan, are you good? देखिए बेटे, आप लोगों का स्टेटस पे शेयर करना कमाल ला दिया, भूचाल ला दिया। वास्तव में आप लोग बहुत अच्छे हैं। आप लोग के इस प्रयास को मैं दिल से थाउजेंड टाइम सल्यूट करता हूं बच्चों। ठीक, बहुत अच्छा। अतुल जी, एक मिनट बच्चों। अतुल जी थोड़ी लाइट कम करिए। एक मिनट बेटा, करा दिया मैंने लाइट कम, हाँ ज्यादा है। I am acumen, बहुत अच्छा। चलिए बेटे, तो ब्रिलियंट हो गया। अब आगे हम लोग इसको समझेंगे और वर्ड को। तो एक्यूमेन की बहुत ज्यादा डेफिनेशन है इसमें। The ability to make good judgement, the ability to make good judgement, क्या लिखा हुआ है? The ability to make good judgement या quick decision. The ability to make good decision. No sir, it's our pleasure sir. Okay, क्या दिया है? बहुत अच्छा बेटा, बहुत सुंदर, अति सुंदर, अति सुंदर। आप लोगों का प्रयास बहुत अच्छा है। अब देखिए वर्ड ऑफ द डे में भी आपको इसीलिए मैं कई डेफिनेशन दे देता हूं जिससे आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ। देखिए ये एक्यूमेन है, ये क्या है? कीननेस ऑफ माइंड। कीन मतलब होता है तेज, क्या होता है? तेज होता है, right. The ability to make good judgement and take a quick decision. Clear हो रहा है बच्चे? Is it clear now? Sir gluttony को अदर वर्ड्स क्या है? डेवोर है, बहुत सारे वर्ड हैं इसके, ठीक है। ग्रीडी है, डेवोर है। अगला वर्ड है एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब क्या होता है? कोई बच्चा जानता है what is the meaning of admonish? क्या बेटा, ए मैंने बोला थोड़ा डार्क कर दो, हल्का सा, थोड़ा सा डार्क कर दो इसको, हल्का सा, थोड़ा सा सीख लो ना सारी चीजें, मामूली सा करो, हुआ थोड़ा बहुत।
कम ऑन, कम ऑन बच्चों, सर इट्स क्लियर नाउ, ओके अब रहने दो, ठीक है, ओके ऑलराइट, ओके। अब तो एडमोनिश में मतलब क्या होता है, किसी बच्चे को पता है तो पहले आप जोर डालो, क्या इस वर्ड को जानते हो आप? You know are you don't know, do you know, don't know, क्या है एडमोनिश का मतलब क्या होता है? तो एडमोनिश का जो एक मीनिंग होगा याद रखना, वार्निंग होगा। क्या होगा? वार्निंग होगा, वार्निंग। एक याद रखना warning, W A R N I N G, warning Hindi में क्या होगा? चेतावनी होगा, चेतावनी, एडमोनिश वार्निंग चेतावनी होगा बच्चों, ठीक है, ठीक है। एडमोनिश का मतलब होता है चेतावनी। अब देखो ये सारे वर्ड आपको डिफाइंड हैं, आपको समझ में आ जाएगा। This is my last warning, if you are not doing homework then your classes will not be provided. ध्यान देना बच्चे, पेड बच्चे ही पूरा कोर्स पा पाएंगे, ये ध्यान रखना। जो पेड स्टूडेंट हैं वही बच्चे इस पूरे कोर्स को पाएंगे, क्योंकि सारी चीजें सिस्टमेटिक केवल पेड बच्चे ही पा सकते हैं। हो सकता है कुछ दिन पे कुछ दिन बाद ये जो फ्री क्लास चल रही है बंद हो जाएगी, ठीक है। तो जो बच्चे पेड बच्चे हैं वो टेंशन नहीं लेंगे, उनको ऐप के माध्यम से सारी पेड कोर्सेस क्लासेस दी जाएंगी। मैंने आपको पहले ही बता दिया बेटा कि 20 से 30% मैक्सिमम आपको कोई भी यूट्यूब पे फ्री में दे सकता है। 100% इम्पॉसिबल है कि आपको सारी चीजें कोई यूट्यूब पे फ्री में दे सके। जो बच्चे एडमिशन हैं, जो बच्चे अवेलेबल हैं इस समय पे, थोड़ा सा मुझे, आ, ग्रीन सिग्नल दे देंगे, yes sir I am paid, तो थोड़ा उन बच्चों का मैं नाम जानना चाहूंगा जो बच्चे पेड हैं, और जो बच्चे पेड नहीं हैं, पेड में आना चाहते हैं, वो अपनी इच्छा जाहिर भी करेंगे कि सर हम अभी तक पेड नहीं हैं लेकिन हम पेड हो जाएंगे। बेटा परफेक्शन, जो परफेक्ट नॉलेज मिलेगा वो पेड होने से ही मिलेगा, और यह सच है और इसी, यही सत्य है, और ये बहुत सारे बच्चे जानते हैं, ठीक है। अच्छा, आ, अर्चना पूछ रही है कितने का पेड है? बेटे फीस केवल 1100 है, 3 मंथ्स कोर्स का केवल 1100 फीस है, मात्र 1100 फीस है, ठीक है। हाँ ऑनलाइन, आ, आप में, ऐप में ऑनलाइन, हाँ बिल्कुल रईस फातिमा क्लास मिलेगी, ठीक है। पेड का क्या चार्ज है बेटे? पेड का 1100 बता तो दिया, कितनी बार बताऊंगा, ठीक है। सबको पता है कि बिना पैसे के पानी भी नहीं। <laughs> ठीक है, कम ऑन, बहुत अच्छा, very good. No sir I am not paid, ठीक है, आई एम पेड सर, बहुत अच्छा। 1100 I have already told the fees, right? And how many times should I tell you the fees? I have told you twice and thrice, but again I am telling you बच्चों, ठीक है, ठीक है। Rice Fatima, I am paid sir. Azeem, ये आपको Chandra Institute Allahabad का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। बहुत अच्छा, तो जो बच्चे पेड हैं बहुत अच्छी बात है, और जो बच्चे पेड होंगे मैं कोशिश करूँगा उनके नंबर को लेकर मैं उनसे टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन भी करूँगा और उनके स्टेटस को जानने की कोशिश करूँगा। और, अ, थोड़ा सा जो बच्चे पेड हैं और या जो नहीं भी पेड हैं, कुछ दिन के लिए क्लासेस हो सकता है ब्रेक लगे 10, 15 या 20 दिन के लिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरी आपसे अनुरोध है, आप लोग टेंशन मत लेना। कुछ एग्जाम्स के वजह से, कुछ चीजों के वजह से हो सकता है कुछ दिन के लिए क्लास ब्रेक होगी। आप लोग अपना धैर्य बिल्कुल मत तोड़िएगा, राइट। हो सकता है, आई एम नॉट श्योर, अभी अभी तो बातें चल रही हैं, तो बच्चे हमारे चिंता नहीं करेंगे, हम लोग, अ, सारी चीजें आपको प्रोवाइड करेंगे। ये बड़ा ब्रांड है, एक बहुत फेथफुल ब्रांड है चंद्रा इंस्टीट्यूट। आपके साथ कहीं से भी कोई अन्याय नहीं होगा। अगर मैं जुड़ा हूं तो एक अच्छे ब्रांड के साथ जुड़ा हूं, इसलिए आप ठीक, ठीक है। अल्पर Alka Rajput, thank you very much. तो सारे बच्चे थोड़ा धैर्य रखेंगे। Patience is the remedy of all trouble. अच्छी चीज पाने के लिए थोड़ा धैर्य रखना पड़ता है, ठीक है, ओके, ऑलराइट। तो बेटा ये होता है, this word is all about talking someone to task, taking someone task that is mean to warn somebody. मतलब एडमोनिशन मतलब होता है वार्निंग देना, किसी को चेतावनी देना, है ना बेटे जी, बिल्कुल। चलिए, तो बाकी आप लोग बाकी के इंफॉर्मेशन बेटे आप लोग ले लेंगे, उस पे ऐप से ले लेंगे, हमारे हेल्पलाइन नंबर से ले लेंगे। मैंने पूरी कोशिश की है बेटे वर्ड पावर में कि जितने भी टफ वर्ड हैं या इजी वर्ड्स हैं, मैंने बड़ा वर्कआउट किया है इस पर, जिससे आप लोग समझ। देखिए बेटा अगला है बोरक्यू, बराक इसे उच्चारण करते हैं, बराक। बराक का मतलब होता है बढ़ा चढ़ा करके वर्णन करना। बराक माने बढ़ा चढ़ा के वर्णन करना, याद हो गया वर्ड। बराक मतलब बढ़ा चढ़ा के वर्णन करना, ठीक है। बराक मतलब बढ़ा चढ़ा के वर्णन करना, तो इसे हम लोग बोलते हैं हाईली ओरेनेट। देखो ये वर्ड थोड़ा हटा देता हूं, हाईली ओरेनेट, डेकोरेटेड। माने कोई चीज ओरेनेट माने होता है सजाना धजाना, जैसे दुल्हन वगैरह को बहुत सजाया धजाया जाता है। कई बार तो दूल्हे भी बेचारे नहीं पहचान पाते हैं कि जिससे मेरी शादी हो रही थी वही है या कोई और है, है ना, तो कंफ्यूज हो जाते हैं, स्पेशली जब पार्लर में कोई रिसीव करने जाता है तो। तो decorated are like that. Clear है एकदम?
तो बराक मतलब होता है बढ़ा चढ़ा के वर्णन करना, बहुत ज्यादा ब्यूटीफाई करना किसी चीज को। <clears throat> अगला बड़ा प्यारा वर्ड है, है ना, बिगाइल का मतलब क्या होता है, कोई बच्चा जानता हो तो बता दे, वैसे मैंने लिख दिया है ऑलरेडी मीनिंग इसका। तो बिगाइल का मतलब क्या होता है, चीट होता है, डेल्यूड होता है और डिसीव होता है। इसके तीन मीनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप सारे लोग फटाफट सेंड करिए, ठीक है। बहुत सुंदर, सारे बच्चों का आंसर बहुत सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सब में आता है। सरिता सर्वा, सरिता विश्वकर्मा कह रही हैं सर बच्चे हम अच्छा नहीं पढ़ाते हैं, आप लोग बहुत अच्छा पढ़ते हैं। मैं तो कोशिश कर रहा हूं, दिन रात मेहनत करता हूं जिससे आप लोगों को का लैंग्वेज सुधरे, आप लोगों की English अच्छी हो जाए। ये बेटे सारे लेक्चर मैं खुद बनाता हूं, चार पांच घंटे जब बैठता हूं, अ, सिस्टम पे, कंप्यूटर पे, तब जाके एक लेक्चर तैयार होता है, ठीक है बेटे। तो आप लोगों के लिए ही है, कम ऑन। चलिए, तो बिगाइल का मतलब होता है, घबराना नहीं, मैं हूं, डोंट वरी। बिगाइल का मतलब होता है चीट करना। क्या करना? C H E A T, cheat. सुनो भी ध्यान से, अगर कोई चीज कम दिखाई दे, चीट मतलब धोखा देना। डोंट चीट मी, सारे बच्चे बोलो hey don't cheat me, I am already cheated. Don't beguile, अगर किसी ने मैकबेथ पढ़ा होगा तो उसमें बिगाइल द टाइम, समय को धोखा दो। Don't beguile anyone, don't cheat anyone. Thank you so much. Light थोड़ा कम कर दे भाई अतुल, एक मैं बेटा बुला देता हूं। अतुल जी थोड़ा लाइट कम करा दो, बोल दो अतुल से, अतुल से बोल दो लाइट कम कर दे, बहुत ज्यादा है इसका, थोड़ा रहा करो बेटा यहाँ पे। Thanks for this time sir, but I know you are the best teacher. Thank you Amit Sharma. तो चीट होता है, डेल्यूड होता है, डिसीव होता है, धोखा देना होता है। नहीं हुआ कम बिल्कुल, थोड़ा सा, थोड़ा ब्राइटनेस कम कर दो, मैटर बहुत धूला हो जा रहा है, थोड़ा दो मिनट रुके रहिएगा, हाँ तो क्लियर तो हो जाए। ठीक है बेटे, ब्राइटनेस हमने कम करा दिया है, आई होप अब थोड़ा समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो बिगाइल का मतलब क्या होता है? डिसीव करना होता है। ये सारे मीनिंग हैं इसके, ये सारे इसके सिनोनिम्स हैं बेटे, आपको समझने के लिए दिया हूं मैं। डिसीव करना जो मुख्य है उसी को करना, फैसिनेट करना है ना, एन्चेंट करना और मिसलीड करना और किसी को मूर्ख कर बनाना, ये सारे वर्ड इसके होते हैं, ठीक है। अरे वाह क्या बात है, परफेक्ट है अब, बहुत अच्छा।
अब कैसा है बेटे, अब सही है कुछ? बिगाइल का देखिए एक मीनिंग मुझे मिला तो मैंने ले लिया आपको। आपको जैसे भी समझ में आए, टू डिसीव करना, वेट अ मिनट प्लीज, तो डिसीव करना or to draw notice interest like that, ठीक है। तो बिगाइल का मतलब होता है धोखा देना। बेलिकोस का मतलब क्या होता है? What is the meaning of bellicose? अब दिख रहा है बेटे, तो बेलिकोस का मीनिंग क्या होता है, कोई बच्चा बताए। तो बेलिकोस का मीनिंग मैं ऑलरेडी दे रखा हूं, बताने की जरूरत क्या है। तो बेलिकोस का मतलब वार लाइक, वार लाइक मतलब लड़ाकू। जैसे बहुत सारे देश वार लाइक हैं, मैं काला आऊं वो ठीक है यार, लेटर सही दिखना चाहिए बच्चों, ठीक है। अब ठीक है, बहुत अच्छा सरिता विश्वकर्मा, ठीक है। तो वार लाइक है, हॉस्टाइल इन मैनर है, या टेम्परामेंट है, आर बेलीगरेंट। तो बेलिकोस भी होता है और बेलीगरेंट होता है, हॉस्टाइल होता है, बहुत सारे मीनिंग इसके होते हैं, ठीक है। थैंक यू, परफेक्ट दिख रहा है सर, थैंक यू बच्चों, ठीक है। चलते हैं आगे। तो देखिए बेलिकोस का दूसरा मीनिंग मैं आपको बता देता हूं। देखो बेटे, बेलिकोस का मतलब होता है one who is fond of fighting. Bellicose का मतलब होता है जैसे घर में या आसपास पड़ोस में एक आध दो लोग ऐसे होते हैं जो वार लाइक इन नेचर होते हैं, लड़ाकू होते हैं, झगड़ाकू होते हैं, उनको लड़ाई वगैरह में बड़ा मजा आता है, बड़ा आनंद आता है, तो ऐसे लोगों को वार लाइक कहा जाता है, पगनासियस कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें कितने लोग हैं बेलिकोस, ठीक है। अब बेलिकोस का मतलब होता है जो बैल की तरह किसी को कोसता रहे यार, लड़ाई झगड़ा करता रहे। बेलिकोस मतलब बैल की तरह जो कोसता रहे, वैसे ही समझ लो, याद हो गया, ठीक है। ऐसे धीरे धीरे याद हो जाएगा सारे वर्ड्स। अब देखो ये सारे वर्ड क्या हैं, इसके सारे सिनोनिम्स हमने दे रखे हैं, तो देख सकते हो आप लोग सिनोनिम्स में बहुत सारे अच्छे वर्ड है। कॉम्बैटिव, अग्रेसिव, अग्रेसिव का मतलब एकदम धुमाधुम करने वाला, आर यू अग्रेसिव, बोलने के लिए अग्रेसिव यूज करेंगे। मैंने पूछा कि Chhavi are you aggressive, Raees are you aggressive, Ram are you aggressive, Kapil are you aggressive. Belligerent भी बेटा सिनोनिम्स है, वार लाइक मिल गया आपको, पगनासियस मिल गया, क्वारलसम मिल गया, मिलिटेंट मिल गया, हॉस्टाइल मिल गया एंड ट्रिक्यूलेंट हो गया। सारे एकदम सिनोनिम्स भरपूर हैं, पेट भर जाएगा पढ़ते पढ़ते जितने सिनोनिम्स चाहिए आपको, ठीक है। अब दिखाते हैं, देखिए दिस गर्ल इज अग्रेसिव, है ना, तो don't be aggressive, she is aggressive, बच के रहियो नहीं लग जाएगा, ठीक है।
कम ऑन। तो ये बेलिगरेंट है। अब ब्रैजन मतलब क्या होता है, किसी को पता है तो बता दो भाई, नहीं पता है तो बताऊंगा मैं। ब्रैजन का मतलब क्या होता है? ब्रैजन का मतलब होता है शर्म, बेशर्म होता है, बेशर्म, निर्लज्ज जिसे हम लोग कहते हैं, बेशर्म होना, है ना। ब्रैजेन, ब्रैजन मतलब बेशर्म होना, सेमलेस होना। आगे वर्ड में आते हैं, देखिए ये ब्रैजन का डेफिनेशन है। ब्रैजन का मतलब क्या होता है बच्चों? What is the meaning of brazen? तो to act, behave confidentially, confidently, shamelessly, even after doing something wrong also by not admitting that. मतलब कोई गलत काम करने के बाद भी शर्म ना आना, जिसे हिंदी में बेहया भी कहते हैं। क्यों कहते हैं बेहया? क्योंकि बेहया गर्मी के मौसम में सारे पौधे क्या होते हैं, सूखते हैं, तो बेहया का जो पेड़ होता है वो हरा भरा होता है, मतलब उसके ऊपर मौसम का प्रभाव नहीं पड़ता है। जो बेहया किस्म के लोग होते हैं उनके ऊपर डांट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, आप डांटते रहेंगे वो हंसते रहेंगे, ठीक है, लाइक that. तो अब देखिए put a bold face on it, be diffident, बहुत सारे इसके डेफिनेशन हैं। तो ब्रैजन मीन्स क्या होता है? सेमलेस होता है, शाई होता है। अब ब्रैजन के भरपेट आपको सिनोनिम्स मिल जाएंगे। ब्रैजन देखिए ये वर्ड है, इंसोलेंट होता है, ढीठ, ऑडेशियस माने बहादुर, ठीक है, और बहुत सारे वर्ड हैं इसमें। देखिए शेमलेस ये मुख्य वर्ड है इसका, इम्प्यूडेंट भी इसका सिनोनिम्स है, ठीक है। कम ऑन, आप देख सकते हैं जैसे कुछ लोग पार्टी वगैरह में जाते हैं तो बेशर्मों की तरह बैठते हैं। आप देख सकते हैं इस इमेज को देख, देखिए ये पार्टी में आई हुई हैं दो आना समझदार कन्याएं, और देखिए कैसे बैठी हुई हैं। हाँ, फर्क ना पड़ना सरिता, एकदम बिल्कुल। ब्रैजन मीन्स सेम लेस, बहुत अच्छा, सेम लेस, ठीक है, बहुत सुंदर, अति सुंदर। इमेज से समझ में आ जाता है कौन कैसा होता है। एक वर्ड है cache. What is the meaning of cache? इसका उच्चारण होता है कैश। क्या होगा? कैश। कैश मेमोरी होती है, अगर किसी को कंप्यूटर चलाना आता है तो उसमें कैश मेमोरी होता है, जिसमें हम कोई चीज हाइड करते हैं। हाइड, हाइडिंग प्लेस होता है, हाइडिंग प्लेस। कैश मेमोरी में हाइडिंग प्लेस होता है, कोई चीज हम छुपा करके रखते हैं।
हाँ कम ऑन। तो कैश होता है, तो कैश का मतलब क्या होता है? किसी चीज को इकट्ठा करना। देखिए पूरा डेफिनेशन बहुत बेहतर दिया है इसमें। कैश का मतलब क्या होता है? होल्ड करना, स्टोर करना, ठीक है, रिजर्व करना, है ना, कंसील माने छुपाना होता है, ट्रेजर करना होता है। तो देखते हैं डेफिनेशन भी एक बहुत प्यारा सा है, a hidden storage space for memory or provisions or weapons. किसी चीज को छुपा करके रखने का स्थान, कोई बात नहीं है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो सारे बच्चों ने एक बार लिंक शेयर देखिए कर दिया, कितना अच्छा क्लास चल रहा है आप लोगों का, बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है। कैंडिड का मतलब क्या होता है? What is the meaning of candid? Candid बहुत सुंदर वर्ड है, शायद एक बार मैं बता चुका हूं आप लोगों को। कैंडिड, कैंडिड का मतलब क्या होता है बच्चों? कैंडिड का मतलब होता है फ्रैंक, फ्रैंक होता है, ओपन माइंडेड होता है, आउट स्पोकन होता है। तो are you candid, are you frank, are you outspoken? शायद ये दूसरी बार रिपीट हो रहा है वर्ड आप लोग के लिए। मैंने पूछा Kapil are you open minded, उसी का मीनिंग हुआ। मैंने पूछा Amit are you straightforward, Iram Fatima are you open minded, Alka Rajput are you straightforward, are you candid, ठीक है। फिर मैंने पूछा आपसे Kapil are you candid, okay. सारे बच्चे आंसर देंगे फटाफट, कम ऑन। चलिए दिख रहा है बच्चों? तो ये होता है बहुत सारे वर्ड आउट स्पोकन के, बहुत सारे वर्ड होते हैं कैंडिड के, फ्रैंक, ओपन, ठीक है, और उसके बाद आउट स्पोकन, स्ट्रेट फॉरवर्ड, ठीक है, ऑनेस्ट, बहुत सारे वर्ड इसके होते हैं, ठीक है। Yes sir I am cancelled, ठीक है। चलिए अब हम लोग स्पोकन पे आते हैं यार, कितना करेंगे, let's spoke something, speak something, okay. चलिए आज का भी कन्वर्सेशन बड़ा बेहतरीन है। Conversation 4, where is conversation 4? Synonyms, conversation third, synonyms, conversation 4। खुल जा भाई सिम सिम। चलिए तो हम लोग कॉन्वर्सेशन थर्ड करेंगे आज। कल हम लोगों ने कॉन्वर्सेशन क्या किया था? एट द बैंक। इसके तीन कॉन्वर्सेशन है बेटे, दो तीन कन्वर्सेशन चार होते हैं, जैसे कि धूम वन, धूम टू, धूम थ्री होता है, वैसे ही बैंक पे एक बार तो आप गए। कल के कन्वर्सेशन हम लोगों ने क्या किया था कि हम लोगों ने अकाउंट खोला था, ठीक है। तो कल सबका बैंक अकाउंट खुल गया था ना भाई, जितने बच्चे रहे होंगे क्लास में सबका बैंक अकाउंट खुल गया था। आज हम लोग बात करेंगे कि सपोज दैट आपने क्या ले लिया है, बैंक से लोन ले लिया है ना, क्या ले लिया है, बैंक से लोन ले लिया है। तो आप कैसे, देखिए लिखा है conversation at the bank part two, और इसमें लेना क्या है, लोन। कल के डेट में भगवान आप लोगों को पैसा दे देगा तो और पैसा चाहिए मकान के लिए, पढ़ाई के लिए। आजकल हर तरह का लोन ले रहे हैं लोग, है ना, पढ़ाई के लिए लोन ले रहे हैं, घर बनवाने के लिए लोन ले रहे हैं, राइट, बिजनेस के लिए लोन ले रहे हैं। बस चले तो मैरिज लोन भी गवर्नमेंट पास कर दे, उसको भी लोग लेना शुरू कर दें, है ना। यस सर। तो चलिए, सारे बच्चों का अकाउंट कल खुल गया था, तो आज हम लोग बात करेंगे कि मान कर चलो बेटे, समझना पहले सिचुएशन कि मान कर चलिए कि आप लोगों ने, मान लीजिए कि शिव प्रकाश ने 20 लाख रुपए लोन ले लिया बैंक ऑफ बड़ौदा से, रईस फातिमा ने 15 लाख रुपए लोन ले लिया, अमित श्रीवास्तव ने 60 लाख रुपए लोन ले लिया, अपना याद रखना लोन सब लोग, कपिल ने 25 लाख रुपए लोन ले लिया, ठीक है, अलका राजपूत ने 22 लाख रुपए लोन ले लिया, ठीक। अब लोन लेते समय लोग बहुत वादा करते हैं कि सर हम बहुत जल्दी से सारे किस्त पे कर देंगे, लेकिन जब आप नहीं पे कर पाते हैं तो बैंक से फोन आता है। जब बैंक वाले फोन करते हैं तो वाइफ ने अगर लोन लिया है तो हस्बैंड को फोन पकड़ा देती हैं, ज़्यादातर बेचारे हस्बैंड ही फोन लेते हैं। हस्बैंड ने अगर लोन लिया तो वाइफ को फोन पकड़ा देते हैं, फोन रिसीव नहीं करते हैं। बड़ा सुंदर कॉन्वर्सेशन है और जब बच्चे ऑफलाइन में होते हैं तो बहुत मज़ा आता है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम ऑनलाइन में भी वही एंजॉय करेंगे जैसे हम लोग ऑफलाइन में करते हैं। जो बच्चे ऑफलाइन में भी आ सकेंगे हम लोग रियली बहुत एंजॉय करेंगे ऑफलाइन क्लास में भी, और जो बच्चे नहीं आ पाएंगे, जो पेड बच्चे रहेंगे, उनसे हम फ़ोन से या गूगल मीट से फेस टू फेस बातें करके भी बहुत सारी चीज़ों को एंजॉय करेंगे, लर्न करेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे, ठीक। सीखने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, बट सीखने की इच्छा अंदर होनी चाहिए, ठीक है। Good. Ashit Chandra, who is Ashit Chandra? ये हमें हमेशा इनकरेज करते हैं। I salute you my brother thousand times from my core and from the central of my heart. ठीक है, आपकी कमेंट देख के मुझे पता नहीं कितनी कैलोरी ऊर्जा मिल जाती है। आई एम ओपन माइंडेड, बहुत अच्छा। तो चलिए, I appreciate your way of teaching, thank you very much Ashit. Are you from where Ashit? Are you from Prayagraj और where are you from?
Come on, thank you. तो आ, मुझे आपकी बात बड़ी याद रहती है। तो चलिए बेटा, मैं मान के चलो, अब कल्पना करो कि आप सारे बच्चों ने लोन ले रखा है और मैंने फोन किया। क्या किया? अब ये टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन है, राइट। अब मैंने फोन किया कि मे आई टॉक टू, सारे बच्चे बोलेंगे मेरे साथ, may I talk to mister Ashish Chandra, may I talk to mister Amit Srivastava, may I talk to miss Alka Rajput, may I talk to miss Rais Fatima, may I talk to mister Shiv Prakash. तो आप सारे लोग बच्चे बोलेंगे क्या? यस सर, है ना। अब जैसे मान लीजिए आपने फोन किया, yes sir mister Amit is speaking, may I know who is online, है ना। जैसे मैंने फोन किया कि may I talk to mister miss Mrs miss Alka Rajput, miss और मिसेज में कोई गड़बड़ हो जाए भाई तो मुझे माफ करना, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है who is miss and who is Mrs, ठीक है। तो आप, मैं बैंक मैनेजर हूं ना, तो मैं आपसे पूछूंगा, आप पूछेंगे ना कि yes I am Alka Rajput speaking, बोलो मेरे साथ प्यारे बच्चों, yes I am Amit speaking, yes I am Rais Fatima speaking, yes I am Iram Fatima speaking, how can I help you, या may I know who is online. बोलो बच्चों, may I know who is online, may I know who is online, may I know who is online. ठीक, ऐसे बोल के प्रैक्टिस करो, आ जाएगा। अब बैंक मैनेजर मैं हूं, I am Rai sir bank manager. तो मैंने पूछा I am bank manager from SBI. ठीक, सारे बच्चे मेरे साथ बोलो, दोनों कैरेक्टर बोलो, I am bank manager from SBI, I am bank manager from SBI. अब मैं बोलूंगा, मतलब जो बैंक मैनेजर होगा या राय सर या जो कस्टमर होगा, मान लो मैं यहां पे अलका नाम लिख देता हूं, अलका राजपूत, या किसी बेटे का नाम रख देता हूं, किसी बच्चे का। तो मैंने पूछा कि I am bank manager from SBI, ठीक है। तो अगर लोन वाला फोन आता है तो फोन तो कई बार छूट जाता है, घबराहट के मारे बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। ओ sir how can I help you, ठीक है। अलका ने, मैंने फोन किया बैंक मैनेजर बन के, तो उन्होंने कहा कि yes sir how can I help you, बहुत अच्छा। I am Iram Fatima speaking, बहुत अच्छा। आई I repeat with you, बहुत अच्छा। I am from Kolkata, बहुत अच्छा Asif, thank you very much, okay good job. अब बैंक मैनेजर कहेंगे, बैंक मैनेजर कहूंगा, मैं बैंक मैनेजर हूं मान लो, तो मैं कहूंगा कि Alka you have taken home loan of 25 lakh. मैंने कहा Iram you have taken 20 lakh rupees, है ना, मीन्स एजुकेशन लोन। मैंने कहा Ashish Chandra you have taken 25 lakh rupees for education loan, for business loan, ठीक है। ओ सर, ठीक है। तो you paid only 1 lakh rupees sir and tell me when will you pay the rest amount. मैंने कहा कि Alka Rajput, you have taken 25 lakh rupees loan but you have paid only 5 installments and rest installment when will you pay? अगला इंस्टॉलमेंट कब पे करेंगे? बेटा एकदम स्क्रिप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एकदम क्लियर हो रहा है? I am bank manager from SBI. तो फिर कस्टमर क्या कहेगा? ओ sir, how can I help you? Bank manager, sir, you have taken home loan of 25 lakh rupees, sir. You have paid only 1 lakh and sir, tell me when will you pay the rest amount? अब कस्टमर कोई भी हो सकता है, आप अपना नाम रख लीजिए यहां पर। Sir please give me 6 months time. अब भाई कोई भी, अच्छा इस समय तो लॉकडाउन के वजह से पिछले लॉकडाउन का दर्द कम हुआ नहीं था कि दूसरा लॉकडाउन का दर्द क्या हुआ, मिल गया। अभी तीसरे आने बाकी हैं, है ना, तो कोई बात नहीं है। God is breaking and we are making, don't worry. अपने को पॉजिटिव रखो, ठीक है। सारे लोग समझ रहे हैं, थैंक यू वेरी मच, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब देखिए क्या हुआ, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। Yes please give me 6 months time. Bank manager ने कहा कि आप पैसा कब जमा करेंगे? मैंने कहा अलका आप कब जमा करोगे, इरम फातिमा कब जमा करोगे? आप लोग टाइम चाहिए कि नहीं चाहिए? अगर भाई पैसे की दिक्कत है ना, sir Rai sir you are bank manager so please give me 6 months time more. मैंने कहा okay no problem, I will give you 6 months time, don't worry my children, right. 6 month time. सारे बच्चे समझ गए हैं। अरे आप लोग इतने समझदार हो भाई, है ना, इसलिए एक नॉर्मल सा टीचर मैं जैसा पढ़ा लेगा आप लोगों को। अब बैंक मैनेजर मतलब मैं ही हूं, मान लो यहां पे मैंने बच्चों का नाम लिख दिया है यहां पे, okay but pay in 6 months. मैंने बैंक मैनेजर हूं ना, आपने कहा, अलका राजपूत ने कहा, आशीष चंद्रा ने कहा, इरैम ने कहा कि sir I will pay after 6 months. तो मैं क्या कहूंगा, okay no problem my children, no problem my dear customer, don't worry, you pay after 6 months. अब आप क्या कहेंगे, धन्यवाद देंगे ना अलका, आप इरैम, आप लोग देंगे ना धन्यवाद, okay sir thanks for this kind help, okay sir thanks for this kind help, okay sir thanks for this kind help, okay good job. चलिए अब बात समझ गए, 6 महीने टाइम आपने लिया, अब तो हमारी आपसे बात 6 महीने बाद ही होगी ना, तो उससे पहले होगी, ठीक है। चलिए तो अब बैंक मैनेजर छह महीने के बाद का कॉन्वर्सेशन है बच्चे, समझ गए? आपने टाइम लिया, अब छह महीने के बाद बैंक मैनेजर आपसे बातें करेगा। थोड़ा ऑनलाइन फोन से बातें होती ना, तो शायद कोई अगर ऐसा व्यवस्था हो पाता कि कोई भी एक बच्चा मुझे कॉल करता तो मैं उसको एकदम रियल दिखाता कि कैसे एक्चुअली कॉन्वर्सेशन होती है, बहुत मजा भी आता। कोई बात नहीं है। Sir you promise me to pay the rest amount in six months but you did not pay, what's problem? जैसे मान लीजिए कि मैं किसी बच्चे के पास फोन किया, मान लीजिए इसमें किसी रईस फातिमा के पास मैंने फोन किया और रईस फातिमा का फोन बजा टन टन टन, तो मैं, रईस फातिमा उठाई, hello who is online please. मैंने कहा I am Rai sir speaking from है ना एसबीआई बैंक। तो मैंने कहा कि Iram Fatima, you promised me to pay the amount in six months, now six months is gone and please tell me when will you pay the amount या why are you not paying the amount. तो उधर से आंसर क्या आएगा भाई, रईस फातिमा का आंसर क्या आएगा, आप सारे बच्चों का क्या आंसर आएगा? तो आप क्या करेंगे, फिर वही समस्या करेंगे क्या, actually sir my father made with an accident. Rais Fatima कहेंगी सर, आ, मतलब बेटे बुरा मत मानना इसको, आ, कि सर मेरे पिताजी की तबीयत खराब हो गई। अब किसी कोई अगर हस्बैंड है तो कहेगा मेरी वाइफ की तबीयत खराब हो गई। अरे बहाना बड़े मजेदार मजेदार लोग ढूंढते हैं ना, पैसा लेते समय कोई बहाना नहीं, पैसा लेने के बाद फिर बहाने ही बहाने आते हैं, ठीक है। Actually sir my father made with an accident, so I spend five lakh rupees in his treatment, so sir please give me some more time. ठीक बेटे, समझ में आ रहा है? Thank you Asif, thank you so much for this kind help. ठीक है, तो रईस फातिमा कह रहे सर आई फॉरगॉट, छह महीने के बाद हम भूल गए कि पैसा देना भी, हाँ कहे नहीं, ठीक है। तो अब जैसे मैंने कहा कि छह महीने बाद आपने नहीं दिया तो आप कारण बताओगे sir actually I got great loss in my business, सब अलग अलग आंसर देंगे। आसिफ कहेंगे sir I got great loss in my business, ठीक है। रईस फातिमा कहेंगी sir actually my mother was suffering from any fatal disease, a lot of money was spent, sir due to lockdown I could not earn money, ठीक है। Thank you Asit, you look very smart in this outfit, thank you very much, thank you for this moral support. ठीक है बच्चे, अच्छा आप लोग कारण बताओ, मैंने आप लोग लोन क्यों नहीं पे किए? मान लो आप सब लोगों ने लोन लिया है, कारण बताओ दो चार फटाफट जल्दी जल्दी। बहुत अच्छा, अगर मैं किसी से पच्चीस हजार रुपए मांग लूं उधार, तो आप क्या क्या कारण बताओगे, ऐसे बता दो जल्दी जल्दी बताओ। या आप लोगों ने लिया है और देना नहीं चाहते हो अभी, तो क्या क्या कारण बताओगे, जल्दी दस एक एक कारण बताओ सब लोग। हाँ बिल्कुल सर, संदीप कह रहे हैं सर लॉकडाउन समस्या, ठीक। और सारे बच्चे अपना अपना आंसर दें।
अब बैंक मैनेजर क्या कहते हैं, देखिए बैंक मैनेजर कह रहे हैं चलिए भाई कोई बात नहीं है, बैंक मैनेजर कह रहे हैं ओके थ्री मंथ्स मोर, ठीक है आपके घर में कोई कैजुअलिटी हो गई, कोई प्रॉब्लम हो गई तो हम भाई नहीं, आप पे नहीं कर पा रहे, लेकिन हम आपको तीन महीने और समय दे रहे हैं, ठीक है। अब बैंक मैनेजर क्या कहेंगे, राय सर कहेंगे थैंक्स अ लॉट सर। अगर मान लो रईस मैंने आपको टाइम दे दिया तो आप बोलेंगे ना sir thanks sir, sir I have no money, अरे वाह क्या बात है, my life is so hard, okay. चलिए अब कन्वर्सेशन तीन महीने बाद, भाई कितना समय देगा बैंक मैनेजर, उसके ऊपर भी तो कोई है। अब बैंक मैनेजर क्या कह रहे हैं, sir you promised me to pay in three months but you did not pay, what happened. Clear है कॉन्सेप्ट? बैंक मैनेजर ने कहा कि आपने वादा किया था कि तीन महीने बाद आप पैसा जमा कर देंगे, बट आपने नहीं किया। इरेम फातिमा, रलका राजपूत, आपने प्रॉमिस किया था टाइम से पैसा पे करने के लिए, you promised me to pay in six months but you did not pay, what is the problem and when you will pay the amount. Clear हो रहा है बच्चों? मैनेजर, अब देखिए, अब फिर कस्टमर या राय सर कोई भी कहेगा I got great loss in my business sir, please give me some more time. मतलब कस्टमर बार बार टाइम चाहता है, ठीक है, ये दिल मांगे मोर वाली स्थिति। अब बैंक मैनेजर क्या कहते हैं, sorry I can't give you more time, if you don't pay in one week your house will be auctioned. भाई बैंक मैनेजर का अब बहुत परेशान कर दिया अलका आपने, इराम बहुत परेशान कर दिया है, अमित अब बहुत परेशान कर दिया, लोन पे करो भैया, ठीक है, अब आपका घर नीलाम हो जाएगा। If you do not pay the money on time your house will be auctioned, if you do not pay the time money on time your house will be auctioned. अगर आपने पैसा टाइम पे नहीं पे किया तो आपका घर नीलाम हो जाएगा और I am sorry I will not be able to help you. Clear? बहुत अच्छा। ओहो, गौरव यादव सर आज आपकी क्लास ले रहे थे तभी मैंने सांप स्नेक देखा। ओ my God, save yourself. Okay, अब देखिए, अब बैंक मैनेजर खतर गुस्सा आ गया कि अब आप कुछ नहीं कर पाएँगे, if you are not paying money on time then, uh, your house will be auctioned. अब तबीयत सही हो गई। अब देखिए कस्टमर क्या कहेगा, क्या कोई चाहता है क्या मेरा घर नीलाम हो जाए, मेरे यहाँ पुलिस आए, फिर बेइज्जती के ऊपर बेइज्जती हो, है ना। हम्म।
ठीक है, तो अब, अब बैंक मैनेजर क्या कहेंगे या राय कस्टमर क्या कहेंगे, no no sir please don't do it, नहीं नहीं सर मेरा घर नीलाम मत करिए आप, no no don't auction, I will pay in one week, sir मेरा घर नीलाम मत करो आप, मैं वन वीक के अंदर दे दूँगा। बैंक मैनेजर कहता है okay do it as soon as possible, मतलब बैंक मैनेजर कहेंगे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करिए। ओके, अब, अब कस्टमर क्या कहेगा, sure sir I will do it, मैं पैसा जमा कर दूँगा। अच्छा प्यारे बच्चों आप बताओ ये सारे कन्वर्सेशन आपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं? सारे बच्चे मुझे बताओ ये कन्वर्सेशन अच्छे समझ में आया कि नहीं? क्लियर हो रहा है सारी बातें? आनंद आ रहा है? Are you enjoying the conversation? सारे बच्चे बताओ, come on hurry up please. No sir please don't do it. अच्छा बहुत अच्छा ही रैम। सारे बच्चों को मेरी कॉन्वर्सेशन समझ में आ रही है, बातें समझ में आ रही है। बच्चे क्लास के बाद आप लोग ब्रदर्स के साथ, सिस्टर के साथ, किसी फ्रेंड के साथ, जो भी घर में हो जो आपकी अंग्रेजी समझ सकते हैं उनसे कॉन्वर्सेशन आप जरूर करें। कोई नहीं है तो अपने से बात करिए, आप ही बैंक मैनेजर बन जाओ और आप ही कस्टमर बन जाओ। Yes sir, fantastic. Sarita, uh, Vishwakarma, अच्छी अच्छी ब्यूट, बहुत बहुत धन्यवाद। Amit, yes sir all is clear. Yes sir I am enjoying. Azeem Khan, thank you. Shiv Prakash, yes sir all clear. आगे अच्छा, किसी बच्चे को कोई समस्या तो नहीं हो रही है समझ में, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, आप जरूर बताएँ। Yes sir I got it, thank you Amit, thank you. English spoken by Anand, Anand sir, ठीक है, यस क्लियर, ठीक है। तो आप लोग लगातार लगे रहिए, मेहनत करते रहिए, हमसे जुड़े रहिए आप। बाकी जिन बच्चों ने ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो सारे बच्चे ऐप डाउनलोड कर लें। जिन बच्चों ने कोर्स नहीं परचेज किया है वो बच्चे कोर्स परचेज कर लें। बहुत लंबा अमाउंट भी नहीं है बच्चे, क्योंकि हम लोग ऑफलाइन जो क्लास लेते हैं उसकी फीस पाँच से छः हज़ार रुपये होती है और जो कि सारे बच्चे पे नहीं कर पाते हैं, बहुत नॉर्मल फीस है। आप सारे बच्चे उससे जुड़ें और एडमिशन लें और आगे बढ़ते चलें, क्योंकि एडमिशन के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको मिल जाती हैं, ठीक है। चलिए तो आ, बेटे आज के लिए बस इतना ही। Thanks for joining with me, good night all and take care all. आप अपना और अपनों का खूब ध्यान रखिएगा और मेहनत करते रहिए। लाइफ में स्ट्रगल है तो क्या बात है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जितना ज़्यादा स्ट्रगल होगा उतने ज़्यादा आप क्या करेंगे, लाइफ में कुछ अच्छा करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू। सारे बच्चों का कमेंट दिख रहा हुआ है। सर आप वहाँ कमेंट्स देखते हैं जिसमें क्लियर, हाँ बिल्कुल सब कुछ सही है। No sir, your teaching your best teacher, thank you Azeem Khan, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर।
रईस फातिमा, क्या मैसेज था बच्चे आपका, बता दो। सर आप वही कमेंट देखते हैं जिसमें क्लियर क्लियर लिखा होता है। बिल्कुल सही बात है, ठीक है। But I have not sufficient money for paying the rest amount. Okay good job, ठीक है। सारे बच्चों का कमेंट बहुत अच्छा। I am from Kolkata in Howrah, ठीक है आशीष, जब कभी हावड़ा आएंगे मुलाकात करेंगे। Thank you for much your learning explain style good, thank you so much all and bye bye, good night all, take care all. अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा, एंजॉय करिए योरसेल्फ, ओके।